गर्मियों के मौसम में ठंडी ठंडी बेल का शरबत और बेल की लस्सी और बेल का शेक पिया जाए तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तीनों का तरीका अलग अलग है बनाने का। तो चलिए आपको बताते हैं कि तीनों को मैंने किस तरह से बनाया है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे बेल को ले लिया है, बढ़िया पका हुआ बेल है, इसमें बढ़िया सी खुशबू आ रही है। और अब हम इसको एक बेलन से या किसी चीज़ से पहले तोड़ लेते हैं। तो बस इस तरह से आप बेलन को या किसी चीज़ को मारिएगा, बहुत ही आसान तरीका है इसको तोड़ना। बस एक बार दो बार इस तरह से करेंगे तो ये आराम से टूट जाता है। अब इस तरह से तोड़ने के बाद में अब इसके जो ऊपर का छिलका होता है उसको हम बाहर निकाल देंगे और अंदर का जो गूदा है उसका हम इस्तेमाल करेंगे। तो बस धीरे से आप इस तरह से हाथों से पहले आप ऊपर के छिलके को निकाल दीजिए और अब गूदे को ले लेना है। शरबत बनाते समय एक बात का विशेष ध्यान देना है कि जो बेल है वो अच्छे से पका हुआ होना चाहिए, तो इसका बहुत ही स्वादिष्ट शरबत बनता है। अब इसमें डाल देते हैं हम पानी, और पानी डालने के बाद में हाथों से कुछ इस तरह से इसको हम मैश कर लेंगे। आप वैसे चाहे तो आप मिक्सी में चला करके भी इसको बना सकते हो, लेकिन मिक्सी से चलाया हुआ उतना फ़ायदा नहीं करता है, तो इसलिए कोशिश करें कि इसको हाथ से ही बनाएं। अब इस तरह से चमचे से थोड़ा और इसको हम मिला लेंगे। अब मिलाने के बाद में अब इसको एक बर्तन ले लेंगे और उसमें हम इसको छान लेंगे, ताकि इसमें जो जितने बीजे ईजे हैं वो अच्छे से निकल जाए। तो बस इस तरह से हम एक छन्नी ले लेते हैं और उसमें डाल करके इसको छान लेते हैं। इस समय गर्मी बहुत पड़ रही है और गर्मियों में राहत के लिए हमें कुछ ना कुछ पीते रहना चाहिए। जैसे कभी बेल का शरबत बना लीजिए, कभी आम का पना बना लीजिए, कभी आम का शरबत, कभी नींबू की शिकंजी बना लीजिए, दही की लस्सी बना करके पी सकते हैं। आपको जो भी सरल पड़े वो उसका आप सेवन करते रहिएगा, ताकि आने वाली जो गर्मी है उससे हमें राहत मिलती रहे। तो बस इस तरह से आप बेल को अच्छे से छान लीजिए। इसमें जितने भी बीजे थे उन सबको मैंने बाहर निकाल दिया है। अब हम दूसरा बर्तन ले लेंगे और आधे बेल को एक बर्तन में हम निकाल लेते हैं और आधे बेल को हम उसी में रहने देंगे। तो बस क्या है कि जो दूसरा हम बेल निकाल रहे हैं उसका हम बनाएंगे शेक और साथ ही में लस्सी। तो बस इसको निकाल करके अभी हम एक साइड रख देंगे। पहले हम बना रहे हैं बेल का शरबत। तो बस देखिए बेल को मैंने इस तरह ले लिया है। अब उसमें डाल देते हैं हम दो चम्मच भर करके चीनी। अगर आप चीनी नहीं डालना चाहते हो तो बिना चीनी के भी इसको पी सकते हो। साथ ही में इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। अब इन दोनों को डालने के बाद में चम्मच से अच्छे से हम चीनी को घोल लेते हैं। तो बस इसी तरह चलाते हुए आप पूरी चीनी को घोल लीजिए। फिर एक गिलास ले लीजिए। अब हम शरबत बनाना बताते हैं आपको। और उसमें डाल लीजिए आप बर्फ़ को। बर्फ़ को डालने के बाद में जो मैंने बेल का शरबत बनाया था उसको इसमें डाल लेंगे। और डालने के बाद में अब इसमें डाल देते हैं हम ठंडा ठंडा पानी।
आप जितना गाढ़ा पसंद करते हो उस हिसाब से आप पानी को डाल लीजिए और चम्मच ले लीजिए। चम्मच से लेने के बाद में इस तरह से अच्छे से इसे मिला लीजिए। तो ये आपका बेल का शरबत बन कर के तैयार हो चुका है। अब हम बताते हैं बेल की लस्सी कैसे बनाएंगे। तो इसके लिए एक मिक्सर जार ले लेंगे, उसमें डाल देते हैं बढ़िया ताज़ा दही, ज़्यादा खट्टा दही नहीं होना चाहिए। और इसमें डाल देंगे हम डेढ़ चम्मच भर करके बेल के पल्प को। अब इसको डालने के बाद में अब इसमें डालेंगे हम दो चम्मच भर करके चीनी। और चीनी डालने के बाद में अगर आप थोड़ी पतली लस्सी पसंद करते हो तो थोड़ा उसमें पानी भी मिला सकते हो। मैंने इसमें पानी नहीं डाला है क्योंकि अभी हम बर्फ़ डालेंगे तो उससे ये पतला हो जाएगा। तो बस इसको मैंने पीस लिया है। पीसने के बाद में गिलास में बर्फ़ डाल देंगे और उसमें इसको निकाल लेती है। तो ये रही आपकी बेल की लस्सी। अब हम बनाते हैं बेल का शेक। शेक बनाने के लिए मिक्सर जार में एक कप दूध डाल देंगे और उसमें डाल देते हैं हम इसके गूदे को बेल के, और दो चम्मच इसमें भी हम चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो, जिस तरह से आप मीठा पसंद करते हो। थोड़ी इसमें डाल देंगे हम इलायची, और इलायची डालने के बाद में इसको भी हम पीस लेंगे। पीसने के बाद में एक गिलास में फिर से हम बर्फ़ को डाल देंगे और उसमें हम इसको निकाल देते हैं। निकालने के बाद में अब इसमें हम ऊपर से थोड़ी सी इलायची और डाल देंगे ताकि दिखने में खूबसूरत लगे और पीने में भी स्वादिष्ट लगे। तो इस तरह से इलायची पाउडर डाल देंगे। डालने के बाद में थोड़े से इसमें हमने ड्राई फ्रूट भी डाल दिए हैं। तो ये बेल का शेक बन करके तैयार हो चुका है। तो ये रहा आपका बेल का शेक, और साथ ही में बनाया मैंने बेल का शरबत, और ये रही बेल की लस्सी। तीनों तरह का, तीनों का तरीका अलग-अलग है बनाने का और तीनों का स्वाद भी अलग-अलग है। तो आप इस तरह से गर्मियों के मौसम में बनाइए, एंजॉय कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।